हेलो फ्रेंड, बाल झड़ना आज कॉमन समस्या हो गई है। आज लगभग सभी के बाल झड़ने लग गए हैं और इतने बाल झड़ने लगे कि ऐसा लग रहा है कि हम कुछ दिनों में टकले हो जाएंगे। तो आज हम ऐसा रेमेडी बनाएंगे जिससे आपके बाल सिल्की, शाइनिंग और इतने बढ़ेंगे कि आपको महीने में कम से कम 4 बार कटवाना पड़ेगा। तो उसके लिए सबसे पहले हमें ले लेना है एलोवेरा। एलोवेरा स्किन और बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा कारगर माना जाता है। तो अपने आंगन में एलोवेरा को ज़रूर लगाइए और इसका इस्तेमाल स्किन और बालों के लिए ज़रूर करें। तो हमें जो सबसे पहला लेना है वो एलोवेरा लेना है और फ्रेश वाला लेना है। हमें जेल वगैरह नहीं लेना है, हमें फ्रेश वाला एलोवेरा। अगर आपके पास ना हो तो पड़ोस अड़ोस में देखिए, आपको मिल ज़रूर जाएगा। तो सबसे पहले हमने ले लिया एलोवेरा। उसी के साथ हम करी पत्ता, ये जासवन के पत्ते और फूल लेना है। इन सभी चीज़ों को हमें आसपास ही मिल जाता है। तो सबसे पहले हम एलोवेरा को कट कर लेंगे। तो एलोवेरा को कट करने से पहले अच्छे से धो लीजिएगा। तो इसके जो साइड के हिस्से हैं ना, जो कांटे वाला, सबसे पहले हम उसे ही कट कर लेंगे। तो एलोवेरा ज़रूर आप इस्तेमाल करिए, ये स्किन और हेयर के लिए बहुत अच्छा होता है। अगर कितने भी बाल झड़ते हो या स्किन ख़राब हो गई हो, आप एलोवेरा का इस्तेमाल करेंगे ना, आपका वो समस्या बहुत जल्द से जल्द ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि इसकी ये प्रॉपर्टी है। तो हम इसे, इसके ऊपर की छाल को चाकू की मदद से निकाल लेंगे। तो एलोवेरा थोड़ा चिपचिपा होता है तो इसे चिपचिपाता है, लेकिन ये निकल बहुत आसान तरीके से आता है। बस आप छोटे-छोटे टुकड़े कर लेना है और इसमें चीरा लगा लेना है। तो देखिए अब इसे हम चम्मच से निकाल लेंगे। तो ये बहुत आसान तरीके से निकल जाएगा। तो हम इसे कटोरी में निकाल कर ले लेंगे। इसी तरह हम सारे एलोवेरा के जेल को निकाल लेंगे। बस इसी तरह बहुत आसान तरीके से एलोवेरा जेल निकल जाएगा। तो देखिए हमने एलोवेरा जेल को निकाल लिया। अब चलते हैं गैस की ओर। और अब मैंने लिया है लोखंड की कढ़ाई। लोहे की कढ़ाई में आयरन पाया जाता है जो हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसमें हम एक कटोरी के लगभग नारियल का तेल लेंगे। तो नारियल का तेल ही ज़रूर लीजिए। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच हम मेथी दाना, जो घर ही पे मिल जाएगा। एक चम्मच कलौंजी ऐड कर देंगे। इसी के साथ हम जासवन के फूल ऐड करेंगे, जासवन की पत्तियां ऐड कर देंगे और फिर करी पत्ता। तो जितना हो सके करी पत्ता ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करिए, क्योंकि नारियल का तेल बालों को स्मूथ मजबूत बनाने में बहुत मदद करता है। करी पत्ता भी बालों की ग्रोथ में उसे मजबूत और हेयर फॉल से बचाता है और जासवन के फूल और पत्तियों में भी यही प्रॉपर्टी होती है। तो सभी चीज़ों को अच्छे से हम पका लेंगे और जब ये पक जाएंगे ना 2 मिनट बाद, तब इसमें हमें डालना है एलोवेरा जेल। और जैसे आप एलोवेरा डालोगे ये छनछनाएगा, तेल उड़ेगा। तो आपको इस स्टेज पे एकदम लो कर देना है और बस दो मिनट के बाद ये शांत हो जाएगा, क्योंकि एलोवेरा में पानी होता है और तेल पानी जब मिलते हैं तब छनछन होती है। तो बस इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और एलोवेरा तेल के साथ भी अच्छे से हम पका लेंगे। तो इसे कम से कम चार से पाँच मिनट तक आपको पकाना ज़रूर है। अब इसमें डालना है हमें बादाम का तेल। बादाम भी जो है हमारे माइंड को अच्छा तो करता है पर बालों को मजबूती देता है और बढ़ने में मदद करता है। अगर आपके पास बादाम का तेल ना हो तो आप दो बादाम को कूट कर डाल सकते हैं। अब विटामिन ई की गोली, तो विटामिन ई की गोली जो हमारी स्किन और बालों के लिए बहुत अच्छा होता है, तो इसे ज़रूर दे लिए। तो दो कैप्सूल हम ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और इसे हम बंद कर देंगे। तो तीन से चार मिनट पकने के बाद इसे बंद करके पूरी रात के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। तो पूरी रात छोड़ने के बाद तेल में अच्छी तरह से आयरन भी मिल जाता है। अब एक बाउल लेंगे और इसे हम छन्नी रख देंगे और इसके ऊपर एक कॉटन का कपड़ा, ताकि तेल अच्छे से छान सके और तेल को हम छान लेंगे। ये तेल से आपके बाल इतने मजबूत हो गए। आपको लगाना कैसे है, रात के टाइम बाल की स्लैब पर लगाते हुए जाना। अगर आपके बाल झड़ गए, टकले पड़ गए हैं या बीच के बाल इतने झड़ गए हैं कि पूरा मोटा मोटा स्लैब दिखने लगा है, तो आपको ये तेल लगाना कैसे है, आपको ले लेना है थोड़ा सा तेल और रात के टाइम आपको पूरे बीच बीच के मांग से स्लैब में इस तेल को लगाते जाना है और सुबह इसे शैम्पू से वॉश कर लेना है। ऐसा आपको हफ्ते में कम से कम दो से तीन बार करना है। इससे आपके हेयर फॉल, बाल कमज़ोर हो गए हो, बढ़ते नहीं हो, सारी समस्या सॉल्व हो जाएगी और आपको एक हफ्ते में ही इसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ये तेल एकदम नेचुरल है और नेचुरल तरीके से बनाया है और इसमें आपको कोई भी सामान बाहर से नहीं लाना है। जो भी लिया है हमने हमारे घर और हमारे आसपास जो मौजूद होता है उसी से हमने इस तेल को बनाया है। ये नेचुरली है फ्रेंड, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इसे आप ज़रूर लगाइए और आपके घर में जो भी है इन्हें सबको दीजिए। जिसको भी बालों की समस्या है उसे ज़रूर ये तेल को लगाना चाहिए। बहुत ही अच्छा तेल बना है और इस तेल के बहुत सारे फ़ायदे, आप एक हफ्ते में ही रिज़ल्ट पाओगे। फ्रेंड, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिए। और इसके साथ साथ आपको हेल्दी चीज़ें खाना है, हरी सब्जी, पानी ज़्यादा पीना है, इससे आपके स्किन और हेयर बहुत अच्छे होते हैं। आप इसे हाथ पैर में भी लगाइए, हाथ पैर भी बहुत ही सॉफ्ट मुलायम होंगे। तो फ्रेंड थैंक यू.